Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली में आने वाली अध्यापकों की भर्ती के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली में लगभग छब्बीस हज़ार शिक्षकों के पद खाली हैं और हमने पहले भी वीडियो बना के आपको बताया था कि किस विषय के लिए कितने पद खाली हैं। तो अगर वह आपको वह जानना है तो आप हमारे पिछले वीडियो देख सकते हैं। और आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली में आने वाली शिक्षकों की भर्ती के बारे में। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे बताया गया कि दिल्ली में छब्बीस हज़ार से अधिक शिक्षकों की जल्द भर्ती होगी। उच्च न्यायालय ने दिल्ली सरकार और नगर निगम को अपने स्कूलों में शिक्षकों के खाली पदों को भरने के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू करने का आदेश दिया है। जस्टिस मनमीत प्रीतम सिंह अरोड़ा ने हर साल शिक्षकों के खाली पदों की संख्या शून्य करने के उच्च न्यायालय के आदेश का पालन नहीं करने के लिए दाखिल अवमानना याचिका पर यह आदेश दिया है। गैर सरकारी संगठन सोशल जूरिस्ट की ओर से अधिवक्ता अशोक अग्रवाल द्वारा याचिका दाखिल की गई थी। दिल्ली सरकार नगर निगम के अधिवक्ता ने कहा कि जल्द ही भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी। सरकार के अधिवक्ता अवनीश अहलावत ने कोर्ट को बताया कि सरकार द्वारा संचालित स्कूलों में बीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन शिक्षकों के पद खाली हैं। इन्हें भरने के लिए दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड को आग्रह पत्र भेजने की प्रक्रिया चल रही है। नगर निगम के अधिवक्ता ने बताया कि उनके स्कूलों में सत्तावन सौ पचास पद खाली हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डीओई में बीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन और एमसीडी में सत्तावन सौ पचास पद खाली हैं और इनकी भर्ती प्रक्रिया जैसा कि यहाँ पे बताया गया कि डीओई ने DSSSB को भेज दिया है कि वो जल्द से जल्द भर्ती करवाए और साथ में एमसीडी और एनडीएमसी के भी पदों पे भर्ती होगी और ये ADVERTISEMENT बहुत जल्द आने वाला है। तो सभी साथी अपनी तैयारी पे जुट जाइए और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हैं, फेसबुक पेज पे भी जुड़ सकते हैं। Thank you.